So hey guys welcome back to channel. तो आज की वीडियो में हम राउंड थ्री के सारे DOUBTS क्लियर करेंगे, प्लस राउंड थ्री में क्या करना है वो सब क्लियर करेंगे कि अगर आपको ब्रांच मिलती है तो क्या करना है, ब्रांच नहीं मिलती तो क्या करना है, और राउंड थ्री को कैसे, उसमें जो आपके पास एडिट का ऑप्शन आएगा, कैसे अपनी लिस्ट को इस तरह एडिट करना है कि आपको बेस्ट ब्रांच मिले, क्योंकि राउंड थ्री एक लास्ट चांस होता है बच्चों का जहां पे वो बहुत अच्छी ब्रांच ले सकते हैं। पंद्रह बीस हजार या तीस हजार में उनको सीएससी मिल जाती है टॉप फाइव या टॉप टेन के कॉलेजेस में। तो किस तरीके से लिस्ट बनानी है, लिस्ट में कैसे करना है, कौन सी ब्रांच हटानी है, सब बात करेंगे, सारे DOUBTS क्लियर करेंगे। कॉलेज कब से स्टार्ट हो रहा है और कब से आपको ये सब लेकर आना, अपना सामान, हॉस्टल कब मूव करना है, इन वीडियो में पूरी इन डेप्थ इन डेप्थ बात करने वाले हैं। और अगर वीडियो को थोड़ा सा स्लाइटली देखना चाहते हो पूरा, तो जल्दी से 1.25 या 1.5x पे कर दो, तो वहां पे आपको क्या होगा ना, बहुत जल्दी से आपको सब एक रिवीजन हो जाएगा, यार जल्दी जल्दी बता दिया भैया ने, ठीक है। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहली चीज पे आ जाता है लिस्ट बनाने से, क्योंकि जब आप ये वीडियो देख रहे होगे तब आपका एडिट का ऑप्शन चालू हो गया होगा राउंड थ्री में, जहां पे आपको एडिट करने का ऑप्शन मिलेगा। आपके जो अलॉट हुई है ब्रांच, उससे ऊपर वाली ब्रांचेस को आप एडिट कर पाओगे। मैकेनिकल हटा देना, सिविल हटा देना, ऐसी ब्रांचेस हटा दो जहां प्लेसमेंट का कोई नहीं है। ई की ब्रांचेस रख सकते हो, CSC, ISC, electronics, instrumentation, telecommunication, triple E, EC, ये सारी ब्रांचेस रखो। उसके अलावा कोई और ब्रांच रखने की कोशिश मत करना, क्योंकि बिना फालतू सिविल मैकेनिकल मिलेगी, कोई फायदा नहीं है इन ब्रांचेस को लेने का, ठीक है। टॉप टेन के कॉलेजेस में सीएससी, आईएससी और ई की ब्रांचेस रखना, और उसके अलावा कोई और ब्रांच अपनी लिस्ट में रखना ही नहीं, क्योंकि अगर आपने वो रख दी और आपको वो मिल गई, क्योंकि फॉर श्योर मिलेगी, क्योंकि राउंड थ्री में बहुत ज्यादा कट ऑफ नीचे गिरती है, जितना मेरा प्रेडिक्शन है बहुत ज्यादा, तो आपको सिविल अलॉट हो जाएगी, मैकेनिकल अलॉट हो जाएगी, या कोई ऐसी ब्रांच अलॉट हो जाएगी जहां पर प्लेसमेंट आने के ऑप्शन कम होंगे। तो प्लेसमेंट अगर आपको बेस्ट चाहिए एक अच्छे कॉलेज में, तो सीएससी, आईएससी और ई की ब्रांचेस रखो, उसके अलावा और कोई ब्रांच मत रखना अपनी लिस्ट में। ये आपकी फाइनल लिस्ट होगी COMEDK की राउंड थ्री की। अब दूसरे पॉइंट पे आ जाता है कि अगर आपको जब कॉलेज मिल जाएगा तो क्या करना है। आपके पास यहाँ पे सरेंडर का ऑप्शन नहीं होगा, आपको यहाँ पे ब्रांच लेनी पड़ेगी और आपको कॉलेज टाइम पे विजिट करना पड़ेगा। जो टाइम अलॉट हुआ है, जो भी अलॉटमेंट का आपका टाइम है, वो आपको वहां पे जाना है, विजिट करना, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स देने हैं, और डॉक्यूमेंट्स की इंफॉर्मेशन सारी Telegram group में है। जितने बच्चे हैं वो सब Telegram group में, सारे डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस के बच्चे हमारे साथ टेलीग्राम पे जुड़े हैं, WhatsApp पे जुड़े हैं। जाके नीचे, अभी रुक जाओ, नीचे जाके कमेंट बॉक्स में देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना, लिंक होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आके वो ज्वाइन कर सकते हो, सारी इंफॉर्मेशन वहां मिल जाएगी, डॉक्यूमेंट्स की कौन से डॉक्यूमेंट्स लाने हैं। तो जब आपको ये अलॉटमेंट होगी राउंड थ्री में, तब आप इसको छोड़ नहीं सकते, ये ऑप्शन आपके पास होगा ही नहीं, ठीक है। नहीं तो आपके दो लाख तो जाएंगे, प्लस COMEDK आपको पेनल्टी देगा उनकी कि भाई आपने फीस दी है और आपको और देनी पड़ेगी क्योंकि आप सीट नहीं ले रहे हो, वो सीट खाली जा रही है, वो सीट किसी को नहीं जा रही, वो सीट खाली जा रही है एंटायर फोर इयर्स, तो आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी। अगर आप सीट में रजिस्टर्ड हो और आप नहीं आ रहे हो, कॉलेज को रिपोर्ट नहीं कर रहे हो, तो आपको पेनल्टी देनी पड़ेगी, वो COMEDK वाले आपको बताएंगे। तो प्लीज़ आपको अगर ब्रांच मिली है, जो ब्रांच मिली है कॉलेज की, जो कॉलेज मिला है, टाइम पे रिपोर्टिंग करना, क्योंकि रिपोर्टिंग हो जाएगी। अगर बे टाइम रिपोर्टिंग करोगे दो या तीन दिन लेट तो शायद वो रिपोर्टिंग ना लें। तो प्लीज़ टाइम पे रिपोर्ट करना, अपनी टिकट्स पहले से करवा लो। फोर्टीन को देखना चालू कर दो, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन टिकट्स देखना चालू कर दो, क्योंकि भाई रिपोर्टिंग करनी है अपने को टाइम पे। पांचवें पॉइंट पर हम बात कर लेते हैं यार राउंड थ्री के रिफंड के बारे में। भाई राउंड थ्री में रिफंड होगा नहीं होगा रिफंड, बट एक केस है जहां पे आपको राउंड थ्री में भी रिफंड मिल जाएगा। अगर आपको कोई भी सीट अलॉट नहीं होती है राउंड थ्री में तो वो आपको रिफंड करेंगे। प्लस इसमें आपकी कंडीशन ये है कि राउंड टू में आपने रिजेक्ट करी है वो सीट, नहीं तो राउंड टू की ही सीट आपको कंटिन्यू करके राउंड थ्री में मिल जाएगी, मतलब कंटिन्यूस हो जाएगी राउंड थ्री में, भले ही आपको राउंड थ्री में कुछ नहीं मिला हो। तो अगर आपने राउंड टू में रिजेक्ट एंड अपग्रेड करा है और राउंड थ्री में आए हो, समझ लो राउंड टू में reject and upgrade and round three में आए हो और उसके बावजूद भी राउंड थ्री में कुछ नहीं मिला, तब आपका रिफंड इनिशिएट होगा। इस तरीके से आपको रिफंड मिलेगा। आराम से बैठ के वीडियो को पिछले करके देख लेना, पीछे करके देख लेना यहाँ पे रिफंड कैसे मिल रहा है, ठीक है। जिनने राउंड टू में विड्रॉ करा है, डायरेक्टली एग्जिट मारा है, उनको रिफंड मिल जाएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। और राउंड थ्री में कोई भी एक्शन लेने का पास आपका ऑप्शन नहीं होगा, आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी, आप चाहो या ना चाहो। आपको अगर सीट मिली है तो आपको वो सीट लेनी पड़ेगी, उसके अलावा आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं होगा यहाँ पे। तो इसलिए मेरी एडवाइस होगी कि भाई जो सीट मिली है चुपचाप ले लेना, क्योंकि आप राउंड थ्री तक आए हो, राउंड टू तक मैंने चिल्ला चिल्ला के बता दिया था कि एक गैम्बल है, राउंड थ्री तक आए हो तो सीट लेनी पड़ेगी यहाँ पे। तो अगर आपको सीट मिलने वाली है तो अपनी लिस्ट बहुत अच्छे से तैयार करना, क्योंकि आपको पता है जो आपको सीट मिलेगी वो लेनी पड़ेगी। तो लिस्ट में अच्छी ब्रांच प्लस अच्छा कॉलेज ऊपर रखना, ठीक है। C S B M S का रखना, C S C M S R I T का रखना, I S C रखना, ठीक है। ई तक की ब्रांचेस रख लेना, बट ई से नीचे मत जाना, क्योंकि आपको फॉर श्योर इनमें से कुछ ब्रांच अलॉट हो जाएगी दस या बीस हजार रैंक पे भी, ठीक है। कोई टेंशन की बात नहीं है, आराम से तसल्ली से बिल्कुल रिलैक्स होके अपना एडिट करना लिस्ट, ठीक है। एक दिन का टाइम मिलेगा और आराम से आके रिपोर्टिंग करना। जो लोग M S R I T में आ रहे हैं उनके लिए तो हम बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं, क्योंकि मीटअप होता है, ठीक है, और मेरी तरफ से मीटअप ऑर्गेनाइज होगा और उसके बाद हम यहाँ पे फ्रेशर्स का ओरिएंटेशन भी करेंगे, आपके आपसे हम मिलेंगे। तो जो लोग आ रहे हैं क्वाड्रांगल में मैं होऊंगा, वहाँ पे आप मिल सकते हैं मुझसे, ठीक है। रिपोर्टिंग के टाइम पे 14, 15, 16 को मैं होऊंगा क्वाड्रांगल के आसपास। यहाँ जो एम एस I T में आ रहा है उनकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो हम मिलेंगे, आपका इंटरव्यू लेंगे कि भाई कैसा था एक्सपीरियंस वगैरह वगैरह, जैसे हमने लास्ट ईयर करा था। तो बहुत मजा आने वाला है। चलते हैं अगले पॉइंट की तरफ। सिक्स पॉइंट पे आ जाता है रिफंड के बारे में। रिफंड के बारे में बहुत बच्चे ज़्यादा टेंशन ले रहे थे, भाई तुम्हें रिफंड मिल जाएगा, जनवरी तक का टाइम लग जाएगा रिफंड में, मेरे को पता है थोड़ा सा लेट है, रिफंड लगते लगते सबका जनवरी तक टाइम लग जाएगा, फॉर्म निकलेगा, उसमें आपका वही बैंक अकाउंट नंबर रहेगा जिससे आपने पेमेंट करी है, उसी बैंक अकाउंट नंबर पर वापस वो पेमेंट आपके पास वापस आ जाएगी। COMEDK रिफंड इनिशिएट जब करेगा तो आपको इन्फॉर्म करेगा। तो कॉलेज ज्वाइन करने के बाद, या अगर आपने कॉलेज ज्वाइन नहीं करा है और आप बाहर निकल रहे हो काउंसलिंग से या निकल गए हो, तो प्लीज़ COMEDK की वेबसाइट फ्रिक्वेंटली देखते रहना। दिसंबर जनवरी के टाइम पे वो वहां पे इन्फॉर्म करेगा कि हम रिफंड इनिशिएट कर रहे हैं, तो पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या होगा, ठीक है। इसके रिगार्डिंग कई बच्चों का था कि भैया हमें बहुत बेकार रैंक है, पचास हज़ार रैंक है, चालीस हज़ार रैंक है, हमें कोई कॉलेज नहीं मिल रहा, बट हमें आना ही बैंगलोर के कॉलेजेस में, कोई और अल्टरनेटिव ऑप्शन है तो यहाँ पे एक अल्टरनेटिव ऑप्शन सबके बाद बस ये बचता है management quota. उसके लिए नीचे फॉर्म दिया हुआ है, वहां पे हम आपकी हेल्प करेंगे management quota में एडमिशन दिलवाने में, but time is very short in that thing, क्योंकि बहुत सारी सीटें भर रही हैं। जितनी जल्दी आप फॉर्म भरोगे हमारी टीम उतनी जल्दी आपको कॉन्टैक्ट करेगी, देखेगी आपके सूटेबल बजट से होता हुआ कौन सा कॉलेज जाएगा, वो आपको preferable college with CS branch allot करेगी। और बजट अच्छा रखना आपका। दूसरा चीज, आपको बैंगलोर आना पड़ेगा जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी, क्योंकि management quota में सीट बहुत जल्दी निकल जाती है, ठीक है। और ये सारे DOUBTS थे राउंड थ्री के। राउंड थ्री में और कोई भी आपको डाउट है तो प्लीज मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना। सब्सक्राइब कर दो यार चैनल को, क्योंकि चैनल पे बहुत सारे व्लॉग्स आने वाले हैं, बहुत सारी चीजें आने वाली हैं, बहुत सारे इंटरव्यूज आने वाले हैं, बहुत सारे पॉडकास्ट आने वाले हैं। प्लस मैं अपनी स्टार्टअप की जर्नी आपके साथ शेयर करने वाला हूं, तो नीचे यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन है ना, प्लीज दबा दो यार। और मिलते हैं अगली वीडियो में या एम एस आर I T में। बाय।
I was in the mind, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool.